श्रीमत भागवत कथा के चटे दिन व्यास पंडित कृष्ण कुमार दिक्षित महराज ने श्रक्रिष्ण और रुक्मणी के विवा के अम्रित वर्षा का शद्धालू को रिस्पान कराया। श्रीमत भागवत कथा के दोरान बीच बीच में सुन्दर सुन्दर जाकें प्रस्तुत की गई श्रीमत भागवत कथा के चटे दिन सरप्रथम व्यास पंडित कृष्ण कुमार दिक्षित महराज ने श्रीमत भागवत कथा के गडिश वंदना विदेविदान से शुवारम कर च्छटे दिन कथा व्यास जी ने भगवान शे कृष्ण के देगवे महारास लीला का वर्णन किया उन्होंने का कि भगवान की महारास लीला इतनी दिव्य है कि स्वेम भोले ना तुनके बाल रूप के दर्शन करने के लिए गोकुल पहुँच गये मतुरा गमन प्रसंग में अक्रूर जी भगवान को लेने आये जब भगवान शे कृष्ण मतुरा जाने लगे समस्त्र ब्रश की गोपिया भगवान कृष्ण के रत के आगे खड़ी हो गई कहने लगी हे कनयया जब आपको हमें छोड़ कर ही जाना था तो हमसे प्रेम क्यों किया गोपी उद्वास श जारी का नगरिया निहाल सकिया आगे जारी का नगरिया दिहाल सकिया